साफ तौर पे दर्शाता है कि शिवराज सिंह चौहान के मन में वो खटास है कि इतना करने के बावजूद भी उनके चेहरे पर वोट मिला, ये साफ तौर पे देखा जा रहा है, लेकिन जो है वो सीएम चेहरे से दरकिनार कर दिए गए। तो ये जो दुख है वो शिवराज सिंह चेहरे पर जो है साफ तौर पे देखी जा सकती है और यही वो वजह है कि बीजेपी की धड़कनें लगातार तेज बढ़ रही हैं और फिर उन्हें जो है दिल्ली बुलाया गया है।
तो यहाँ बहुत बड़ा खेल देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि अभी कुछ ना देखने को मिले, लेकिन यहाँ 2024 में बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि जिस तरीके से पहले सीएम लिस्ट से आउट कर दिया, अब मंत्रिमंडल की लिस्ट से आउट करने की बात यहाँ पर सामने आ रही है, अगर ऐसा ही होता हुआ नजर आया तो 2024 में ये दिग्गज नेता जरूर कुछ खेला कर दिखाएंगे।
और मुझे लगता है कि यहाँ केवल केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह ही नहीं, और भी कई ऐसे पद हैं जिस पर शायद हामी भरने में इतनी जल्दी ये जो दो दिग्गज नेता है ना करें, लेकिन पार्टी ज़रूर पेश करेगी, चाहे यहाँ पर राज्यसभा सांसद हो, चाहे यहाँ पर बड़े राज्यों के राज्यपाल हो। तो यहाँ पर ये जो पद है, यहाँ शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा को ज़रूर यहाँ पर jp nadda हो, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद हो, amit shah हो, पेशकश जरूर करेंगे। अब देखना यहाँ पर ये रहेगा कि क्या पेशकश होती है और किस पर ये जो दो दिग्गज नेता हैं अपनी सहमति जताते हैं।
राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकार तो बना ली, लेकिन सवाल यहां पर ये खड़े होते हैं कि मुख्यमंत्री के तौर पर जिन नए चेहरों को आगे किया गया है, क्या वे नए चेहरे बीजेपी को यहां पर सफलता दिला पाएंगे 2024 के लोकसभा चुनाव में? या यहां पर देखा जाए बीजेपी आलाकमान ने जिस तरीके से तमाम दिग्गज नेताओं को पीछे किया है, जैसे कि राजस्थान में वसुंधरा राजे सिंधिया रही और मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान रहे। ऐसे में सवाल यहां पर ये उठ रहे हैं कि आखिरकार इन दोनों ही दिग्गज नेताओं का राजनीतिक भविष्य क्या कुछ होगा, इस पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. स्वागत है आपका हमारे स्पेशल प्रोग्राम 2024 का महासंग्राम में, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे कि आखिरकार शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा राजे सिंधिया के लिए यहां पर बीजेपी आलाकमान ने क्या कुछ सोच विचार कर रखा है, क्योंकि आज एक अहम बैठक होने जा रही है। दावे ये किए जा रहे हैं कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda जी से मुलाकात करेंगे शिवराज सिंह चौहान और इस दौरान उन्हें कोई अहम जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। मालूम हो कि शिवराज सिंह चौहान पहले ही साफ तौर पर कह चुके, जब मुख्यमंत्री पद सौंपा गया था मोहन यादव को मध्य प्रदेश में, उसके बाद उनका साफ तौर पर कहना रहा, जो अटकलें लगाई गई कि दिल्ली नहीं जाऊंगा, भीख नहीं मांगूंगा अपने किसी भी पद के लिए। तो ऐसे में देखा जाए शिवराज सिंह चौहान आज दिल्ली पहुंचे हैं और जल्द से जल्द एक अहम बैठक होगी और इस अहम बैठक में कुछ अहम चर्चाएं भी हो सकती हैं।
तो यहाँ पर न्यूज रूम में बैठे हुए सहयोगियों से हम सवाल लेना चाहेंगे कि आखिरकार इस मुलाकात को लेकर, इस बैठक को लेकर उनका क्या कुछ कहना है। बात यहाँ पर वसुंधरा राजे सिंधिया को लेकर भी होगी। वसुंधरा राजे सिंधिया जो प्रबल दावेदारी इस बार भी पेश करती हुई नजर आई है राजस्थान में, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद भी, कड़े तेवर दिखाने के बावजूद भी हमने देखा कि वसुंधरा राजे सिंधिया के हाथों में मुख्यमंत्री पद नहीं आ पाया। तो सवाल यहाँ पर लेना चाहेंगे अक्षय से कि आखिरकार वह क्या कुछ कहते हैं, राजस्थान और मध्य प्रदेश की सियासत को वह कैसे देख रहे हैं, jp nadda और amit shah के बयानों को वह किस तरीके से देख रहे हैं, जिस तरह से इन दिग्गज नेताओं को लेकर कहा गया कि आने वाले समय में इन्हें काम जरूर दिया जाएगा।
देखिए, मध्य प्रदेश और राजस्थान में सरकारें ज़रूर बन चुकी हैं। 163 सीटें, 163 विधायक भारतीय जनता पार्टी ने एमपी में बना लिए हैं, 115 राजस्थान में बना लिए हैं। नए मुख्यमंत्री भी दोनों राज्यों में नियुक्त कर दिए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि शिवराज सिंह चौहान को मध्य प्रदेश में अगर नाराज़ कर दिया जाए तो वे अभी भी सरकार को गिराने की ताकत नहीं रखते, और यही स्थिति मुझे लगता है राजस्थान में भी जस की तस बनी हुई है, क्योंकि 199 सीटों पर मतदान हुआ। हालांकि जिस तरह से 200 सीटों के बाद राजस्थान में 101 पर बहुमत चाहिए होता है और 115 सीटें बीजेपी ने जीती है। और जब यहाँ पर रस्साकस्सी जब राजस्थान में हमें देखने को मिली थी मुख्यमंत्री पद के लिए, तो वसुंधरा राजे को लेकर दावा किया जा रहा था कि करीबन 65 से 75 विधायकों का उनके पास समर्थन है। मैं कहूँगा 115 में अगर 15 विधायक भी वसुंधरा ने काट लिए तो सरकार खतरे में आ जाएगी बीजेपी की। तो ऐसे में पार्टी आला कमान ने दोनों राज्यों में नए मुख्यमंत्री नियुक्त जरूर कर दिया, लेकिन शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा को कतई भी दरकिनार अब पार्टी नहीं कर सकती, उन्हें कोई ना कोई पद यहाँ पर दिया जाना जरूरी है। और शिवराज सिंह चौहान की यहाँ पर बात हुई है तो देखिए यहाँ पर उनको लेकर यह भी चर्चा रही थी कि उन्हें यहाँ पर केंद्रीय कृषि मंत्री बनाया जा सकता है, जिस तरह से नरेंद्र सिंह तोमर को विधानसभा स्पीकर बनाया गया है। तो यहाँ पर कोई बड़ी जिम्मेदारी निश्चित तौर पर दी जानी है। और मुझे लगता है कि यहाँ केवल केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह ही नहीं, और भी कई ऐसे पद हैं जिस पर शायद हामी भरने में इतनी जल्दी ये जो दो दिग्गज नेता है ना करें, लेकिन पार्टी ज़रूर पेश करेगी, चाहे यहाँ पर राज्यसभा सांसद हो, चाहे यहाँ पर बड़े राज्यों के राज्यपाल हो। तो यहाँ पर ये जो पद है, यहाँ शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा को ज़रूर यहाँ पर jp nadda हो, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद हो, amit shah हो, पेशकश जरूर करेंगे। अब देखना यहाँ पर ये रहेगा कि क्या पेशकश होती है और किस पर ये जो दो दिग्गज नेता हैं अपनी सहमति जताते हैं।
वाकई में जैसा कि यहाँ पर अक्षय ने कहा है कि कहीं ना कहीं सरकार गिराने की जो काबिलियत है वो वसुंधरा राजे सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान दोनों ही दिग्गज नेताओं में है, क्योंकि वसुंधरा राजे के पास जिस तरह से 60 से अधिक विधायकों का समर्थन रहा, जो उनसे मिलने के लिए उनके आवास तक पहुंच गए और बगावती तेवर कहीं ना कहीं देखने को मिल सकते थे, क्योंकि उनकी बड़ी मांग यही रही थी कि वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री बनाया जाए। दूसरी ही तरफ यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान भी रहे। तो ऐसे में सवाल यहाँ पर नेहा से लेना चाहेंगे कि आखिरकार अक्षय की इन बातों से वह कितना सहमत है, क्या वाकई में यहाँ पर सरकार गिराने का जो दमखम नजर आ रहा है शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा राजे सिंधिया में, आखिरकार यहाँ पर बीजेपी आलाकमान को आने वाले समय में दोनों की नाराजगी के चलते क्या कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, या फिर बीजेपी आलाकमान वाकई में इन दोनों को मनाते हुए नजर आएंगे?
देखिए, अगले साल 2024 का लोकसभा चुनाव है। अगर लोकसभा चुनाव के लिहाज से देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वसुंधरा राजे और ये जो शिवराज सिंह चौहान है, दोनों दिग्गज नेता जिनको यहाँ पर विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री बनाने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन देखिए उनको बिल्कुल दरकिनार कर दिया है। हालांकि ये बात किसी को भी यहाँ पर हजम नहीं हो रही है। ज्योतिरादित्य सिंधिया, शिवराज सिंह चौहान और वसुंधरा राजे को लेकर जो चर्चा इस वक्त बनी हुई है कि पहले उनको सीएम लिस्ट से साइड यहाँ पर कर दिया और अब देखिए अब इंतजार है मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर। जिस तरीके से मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर चर्चा तेज हो रही है, यहाँ पर मुलाकात भी शिवराज सिंह चौहान jp nadda से करने दिल्ली पहुंचने वाले हैं, आज की यहाँ पर बात सामने आई थी। इन सारी मुलाकातों के बाद भी अगर इनके विधायकों को मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई तो यहाँ बहुत बड़ा खेल देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि अभी कुछ ना देखने को मिले, लेकिन यहाँ 2024 में बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि जिस तरीके से पहले सीएम लिस्ट से आउट कर दिया, अब मंत्रिमंडल की लिस्ट से आउट करने की बात यहाँ पर सामने आ रही है। अगर ऐसा ही होता हुआ नजर आया तो 2024 में ये दिग्गज नेता जरूर कुछ खेला कर दिखाएंगे।
वाकई में देखा जाए तो 2024 में जो लोकसभा चुनाव नजदीक है, इन लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए बीजेपी आलाकमान तो अहम फैसले ले ही रहे हैं, लेकिन ये दिग्गज नेता भी कहीं ना कहीं एक बड़ा खेला करते हुए नजर आ सकते हैं। अगला सवाल यहाँ पर लेना चाहेंगे सिराज से कि आखिरकार वह क्या कुछ कहना चाहेंगे, जिस तरह से वसुंधरा राजे सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान को लेकर आज कहा जा रहा है कि जो बैठक होने जा रही है राजधानी दिल्ली में, मंत्रिमंडल के गठन को लेकर भी हम देख रहे हैं कि तीनों ही राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं वह दिल्ली पहुंच रहे हैं, बैठक कर रहे हैं और यहाँ पर अहम चर्चा हो रही है और कई दिग्गज नेताओं के नाम पर सहमति तक बन चुकी है। कैसे देख रहे हैं वसुंधरा राजे सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान की भूमिका को आप?
जी देखिए, जिस तरीके से बीजेपी ने विधानसभा चुनाव के दौरान बड़े इन नेताओं को, दिग्गज नेताओं को दरकिनार किया और उसके बाद जो है हम बात राजस्थान के जो सीएम है भजन लाल शर्मा, वो पहली बार ही विधायक का चुनाव लड़ते हैं और सीधा जो है वो मुख्यमंत्री बन जाते हैं। ऐसे में वसुंधरा राजे जो राज्य में दो बार मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और कद्दावर नेता भी हैं, तो कहीं ना कहीं उनको दरकिनार करना ये बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। और ख़ासतौर पर हम बात करें शिवराज सिंह चौहान की, तो सीएम चेहरे का ऐलान जैसे ही होता है उसके बाद से मध्य प्रदेश की तमाम वीडियो सामने आती है जिसमें साफ तौर पे वहाँ की महिलाएं कहती हुई नजर आती हैं कि भाई हमने आपको वोट दिया था, आपके चेहरे पर वोट दिया था। और साथ ही में युवा जो है वो कहते हुए नजर आए कि मामा आप हमें छोड़ गए, मामा आप हमें भूल गए। तो ये साफ तौर पे दर्शाता है कि जनता का जो इमोशनली एक अटैचमेंट है वो शिवराज सिंह चौहान के साथ बना हुआ है। और शिवराज सिंह चौहान भी अपनी बयानों में तमाम तरह के संकेत देते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने कहा कि मैं मरना पसंद करूंगा लेकिन खुद के लिए किसी पद के लिए मांगने के लिए मैं दिल्ली जाना पसंद नहीं करूंगा। तो ये साफ तौर पे दर्शाता है कि शिवराज सिंह चौहान के मन में वो खटास है कि इतना करने के बावजूद भी उनके चेहरे पर वोट मिला, ये साफ तौर पे देखा जा रहा है, लेकिन जो है वो सीएम चेहरे से दरकिनार कर दिए गए। तो ये जो दुख है वो शिवराज सिंह चेहरे के पर चेहरे पर जो है साफ तौर पे देखी जा सकती है। और यही वो वजह है कि बीजेपी की धड़कनें लगातार तेज बढ़ रही हैं और फिर उन्हें जो है दिल्ली बुलाया गया है।
फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान को जिस तरीके से दिल्ली बुलाया गया और दूसरी ही तरफ वसुंधरा राजे को मनाने की भी जिस तरह से कोशिशें की जा रही हैं, क्योंकि दावे यहाँ पर ये तक किए गए कि विधानसभा अध्यक्ष का जो पद रहा उसका प्रस्ताव उन्हें दिया गया बीजेपी आलाकमान की तरफ से, लेकिन वसुंधरा राजे सिंधिया ने साफ तौर से इनकार कर दिया। अब यहाँ पर देखा जाए राज्यपाल का जो पद है वह यहाँ पर जिसको लेकर चर्चाएं तेज हो रही हैं कि कहीं ना कहीं ये पद उन्हें सौंपा जा सकता है या फिर लोकसभा चुनाव में उन्हें आगे किया जा सकता है। देखना होगा कि सांसद और केंद्रीय मंत्रियों को तो बीजेपी आलाकमान ने विधानसभा चुनाव में आगे कर दिया, चुनाव लड़वाते हुए नजर आए और इन्होंने जीत भी हासिल की। अब यहां पर प्रदेश की सियासत से दिल्ली की सियासत में इन दिग्गज नेताओं को अगर एक्टिव किया जाता है तो लोकसभा चुनाव में यहां पर बीजेपी को कितना बड़ा फायदा होता है ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही, लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है कॉमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS.